हेलो एवरीवन, मैं Monika poonia स्वागत करती हूँ आप सभी का Diligent SSCian यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज की हमारी वीडियो SSC CPO 2024 के लिए है और सीपीओ 2024 में आपके 60 दिन बच गए हैं और इन 60 दिनों के अंदर कंटिन्यूसली मैं आप लोगों के साथ में रहने वाली हूँ। फ्री आप लोगों को study plan प्रोवाइड करवा रही हूँ, एक भी पैसा आप लोगों से मैं चार्ज नहीं कर रही हूँ, बशर्ते आप लोगों को पढ़ाई करनी होगी। उस study plan के अंदर मैं एक एक चीज़ बताऊँगी आप लोगों को, कौन सी चीज़ कहाँ से पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, हर दिन कितना आप लोगों को पढ़ना है। तो उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हो। टेलीग्राम चैनल का नाम है Diligent SSCian या Monika poonia, कुछ भी सर्च करोगे आप टेलीग्राम पे तो आप लोगों को वो मिल जाएगा। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में भी उसका लिंक डालूंगी, वहाँ से जाके भी आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो जो ये वीडियो होगी इसके अंदर मैं आप लोगों को एक एक चीज़ समझाऊंगी कि उस साठ दिन के अंदर हम क्या करेंगे और कैसे आप लोग उसको फॉलो कर सकते हो। देखो, जो हमारा SSC CPO का एग्ज़ाम है वो लगभग दो महीने पोस्टपोन हो गया और दो महीने पोस्टपोन होने का सबसे बेस्ट रिजल्ट जो आप लोग दे सकते हो वो ये होगा कि अगर आप लोगों की प्रिपरेशन में थोड़ी बहुत कमी थी तो उसको आप अच्छे से करके और बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। और इन दो महीने पोस्टपोन होने की वजह से एक चीज़ और हो सकती है, वो होगी कुछ बच्चे ऐसे हैं अभी जो बिल्कुल भी पढ़ाई के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो उनका स्कोर ऑटोमेटिकली इतना नीचे चला जाएगा कि उनको यही समझ नहीं आएगा कि उनके साथ में हो क्या गया। तो इस चीज़ का आप लोगों को बेनिफिट उठाना है। जो लोग नहीं पढ़ रहे हैं उसकी जगह आप डबल पढ़ो ताकि आप लोग अपना सिलेक्शन जो है वो कंफर्म कर लो। तो अभी हम बात करते हैं हमारे study plan के ऊपर, उसके अंदर क्या क्या होने वाला है। देखो, चार सब्जेक्ट है हमारे, चारों सब्जेक्ट्स में आप लोगों को उसके अंदर टारगेट देती हूँ, साथ में मॉक टेस्ट भी देती हूँ। जो मॉक टेस्ट होते हैं वो टेक्स्ट बुक से हम लगाते हैं। टेक्स्ट बुक के ऊपर फिलहाल जो सेल भी चल रही है, तो आप लोगों को जो टेक्स्ट बुक का Pass Pro है वो थ्री जीरो सेवन के अंदर, तीन सौ सात रुपये के अंदर शायद मिल रहा है। अगर आप D S S C coupon code लगाओगे तो टेन ट्वेल्व परसेंट का आप लोगों को एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो जिन लोगों के पास में Pass Pro नहीं है वो ले लेना। I guess बहुत ही कम लोग ऐसे होंगे जिनके पास में नहीं है, ऑलरेडी सबने ले रखे हैं। उसके अंदर से हम सेक्शनल मॉक टेस्ट और फुल मॉक टेस्ट लगाते रहेंगे जो हमारी प्रिपरेशन के अंदर हेल्प करेंगे। कोशिश हमारी ये रहेगी कि डेली हम कोई ना कोई मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करें, उससे क्या होगा कि हमारी स्पीड बनेगी और हमें पता लगेगा कि एग्ज़ाम को कैसे अटेम्प्ट करना है, मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कैसे करना है। उससे रिलेटेड एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, मॉक टेस्ट के एनालिसिस भी और उसको अटेम्प्ट कैसे करना है सीपीओ से रिलेटेड, वो वाली वीडियो आप जाके देख सकते हो। मैं स्क्रीन के ऊपर उसका जो थंबनेल है वो शेयर कर दूंगी और डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में उसका लिंक छोड़ दूंगी। मॉक टेस्ट डेली हो गया। उसके साथ साथ हम क्या करेंगे, उसके साथ साथ हम पढ़ेंगे चारों सब्जेक्ट। सबसे मेन जो आप लोगों के सब्जेक्ट रहेंगे, जो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग है वो आप लोगों के हैं इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग।
इन तीन सब्जेक्ट्स के अंदर ही हमें मैक्सिमम स्कोर करना होगा। सबसे पहले अगर हम इंग्लिश की बात करते हैं तो इंग्लिश के अंदर भी आपको हमेशा पता है कि तीन सेक्शन होते हैं। तीनों सेक्शन में से मैं आप लोगों को काम देती हूँ डेली करने के लिए। तो जो वोकेबलरी वाला सेक्शन होता है, वोकेबलरी वाले सेक्शन के अंदर हम प्रीवियस ईयर की वोकेबलरी करते हैं। प्रीवियस ईयर की वोकेबलरी आप ब्लैक बुक से, कोई पीडीएफ से, या किरण की जो बुक आती है उससे, या कोई और बुक आप लोगों के पास में है उससे कर सकते हो। जो भी आप लोगों के पास में अवेलेबल मटेरियल है आप उससे कीजिए। मैं आपको ऐसे नहीं कहती कि हाँ आप जाके नई किताब खरीदिए और उससे करें। प्रीवियस ईयर की वोकेबलरी पढ़ेंगे। डेली मेरा टारगेट रहेगा कि मैं आप लोगों को 51 वर्ड, 50 आप लोगों को जो ईडियम्स हैं और 50 सिनोनियम। जो सिनोनियम्स होते हैं उसके अंदर सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है कि आपको याद ही नहीं होते हैं। सिनोनियम याद करने के दो सिंपल मेथड हैं। एक निमोनिक का मेथड है। निमोनिक के मेथड में क्या होता है, कोई एक लिंक बना के हम उस वर्ड को याद करते हैं। लिंक आप लोगों को एक क्रिस्टोफर सर है, उनकी एक बुक है, उसके अंदर BMW नाम से, उसके अंदर भी आप लोगों को अवेलेबल है। और भी काफ़ी सारी बुक्स है मार्केट के अंदर, उनके अंदर भी अवेलेबल है। और एक टेलीग्राम चैनल है ट्रिकी वोकैब नाम से, tricky vocab SSC CGL something ऐसा कुछ करके है, उसका मैं जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दोनों जगह छोड़ रही हूँ। और ये चीज़ें आप देखा करो जाके, जो जो मैं बोलती हूँ वो एक एक चीज़ में लगाती हूँ और वहाँ से जाके आप उनको ज्वाइन भी कर सकते हो। वो डेली आपको दो तीन वर्ड के एक लिंक देते हैं कि उसको कैसे आपको याद करना है। सिंपल सा आप अगर उसको भी सब्सक्राइब कर लोगे तो डेली के दो तीन वर्ड अगर आपको एडिशनल याद हो गए तो बहुत अच्छा है। और अगर आप लोग थोड़ा सा अच्छे से इसके ऊपर काम करोगे तो निमोनिक से आप बहुत आराम से याद कर पाओगे। अगर किसी को निमोनिक से याद करना अच्छा नहीं लगता तो एक रूट वर्ड के मेथड से भी याद करने का तरीका होता है। रूट वर्ड के मेथड के लिए आप लोग वर्ड पावर यूज़ कर सकते हो। नियोन पब्लिकेशन की ये बुक है और इसकी जो फ्री पीडीएफ है वो मैंने टेलीग्राम चैनल के ऊपर डाली हुई है। अगर आप बुक लेना चाहते हो तो बुक भी ले सकते हो। इसके अंदर कंप्लीट रूट वर्ड की हेल्प से आप लोगों को जो सिनोनियम्स हैं वो याद करवा रखे हैं, उससे आप लोगों को ईजी रहेगा। कोई भी मेथड आप यूज़ करो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ आप लोगों को एक चीज़ करनी है, वो ये रहेगी कि आप लोगों को कंटिन्यूटी में डेली 50 या 40 जितना भी मैं आपको टारगेट दूंगी उतना आप लोगों को करना होगा। और जी सिनोनियम और उनका मैंने बता दिया। ईडियम्स के लिए वैसे एक बुक और भी नियोन ने अभी लॉन्च की है, उसकी पीडीएफ अभी तक मैंने टेलीग्राम पे डाली नहीं है, आज या कल में मैं डाल दूंगी, जिसके अंदर 300 सिर्फ ईडियम्स ही हैं। ईडियम्स कंप्लीट आप लोगों को एक पैकेज मिल जाता है उसके अंदर। अगर किसी को एडिशनल याद करने हैं तो आप उस बुक की रेफरेंस भी ले सकते हो। उसके बाद में आप लोगों का पचास पचास ईच सेक्शन से ये रहेंगे। उसके बाद में मैं एरर्स और इम्प्रूवमेंट दो चीज़ें एक बार में स्टार्ट करवा रही हूँ। ग्रामर की रिवीजन करेंगे, एक चैप्टर दूंगी मैं आपको, जैसे नाउन दे दिया तो नाउन को मैं लगभग दो से तीन दिन में आपको रिवाइज करवाऊंगी और उसके साथ साथ में मैं आपको एरर्स और इम्प्रूवमेंट्स दोनों साथ साथ चलाऊंगी। थर्टी थर्टी मैं अभी स्टार्ट कर रही हूँ, दो चार दिन में इनको बढ़ा भी दूंगी। हर सेक्शन से हम कोशिश करेंगे एरर्स और आपकी इम्प्रूवमेंट और उसके साथ में फिलर्स 600 600 हम हर सेक्शन से करें और उसकी दो दो बार रिवीजन करें।
वोकेबलरी हमारा जो टारगेट रहेगा वो लगभग रहेगा थाउजेंड थाउजेंड पर सेक्शन और उसकी दो दो बार रिवीजन। उसके साथ साथ मैं आप लोगों को दो क्लोज टेस्ट और दो पी क्यू आर एस में हर रोज़ दूंगी। दो पी क्यू आर एस नहीं, पी क्यू आर एस दस होंगे और क्लोज टेस्ट दो होंगे। उनको आप कहाँ से कर सकते हो? नियोन की एक बुक आती है उससे कर सकते हो। उसके अंदर उनके लिंक वाले मेथड्स होते हैं कि कैसे करना है, क्या करना है। पी क्यू आर एस और क्लोज टेस्ट उन लोगों के लिए है जिनको इंग्लिश के अंदर दिक्कत आती है। जिनकी इंग्लिश ऑलरेडी अच्छी है वो इनको स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं, बाकी सब्जेक्ट के ऊपर काम कर सकते हैं। नियॉन वाली बुक से कर सकते हो, फ्री पीडीएफ टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल है। अदरवाइज जो प्रीवियस ईयर की बुक लोगे एरर्स के लिए, इंप्रूवमेंट्स के लिए, जो आपकी वोकेबलरी है उसके लिए, सारी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। इनके लिए आप लोगों को प्रीवियस ईयर की बुक लेनी होगी, ऑलरेडी सबके पास में होगी। अगर अभी तक भी किसी ने नहीं ली है तो अब मार्केट में बहुत सारे पब्लिकेशंस है, जिसकी भी आपको अच्छी लगती है उनकी ले सकते हो। किरण पब्लिकेशन की भी काफ़ी फेवरेट है स्टूडेंट्स के अंदर और इनकी लेटेस्ट बुक है, बिल्कुल दिसंबर तक का इन्होंने अपडेट करके इस बुक के अंदर डाला हुआ है चैप्टर वाइज फॉर्मेट के अंदर, तो आप इनकी बुक भी ले सकते हो। इसका लिंक भी जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा। इंग्लिश के अंदर इतना सारा आप लोगों का टारगेट रहेगा, थोड़ा सा हैवी टारगेट है इंग्लिश का, क्योंकि आप लोगों का जो मेंस है उसके अंदर भी इंग्लिश आती है, इसलिए मैं थोड़ा सा हैवी टारगेट लेके चलती हूँ इंग्लिश के अंदर। उसके बाद हम बात करते हैं मैथ सेक्शन की। मैथ सेक्शन के अंदर मैं आप लोगों को क्या दूंगी, मैथ सेक्शन के अंदर मैं एक चैप्टर के ऊपर तीन से चार दिन ही दे पाऊंगी, उससे ज़्यादा टाइम अपने पास में नहीं है। वीडियोस के लिंक मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगी, बट मेरी कोशिश ये रहेगी कि ये Revision Plan है तो इसके अंदर आप लोग वीडियोस को ना जाके जो आपने ऑलरेडी किसी टीचर से पढ़ के नोट्स बना रखे हैं उनको फॉलो कीजिए और उसके बेसिस के ऊपर आप अपना जो कॉन्सेप्ट को रिवाइज कीजिए और फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। मैथ्स के अंदर दो ही फॉर्मूले होते हैं बस, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और आपके कॉन्सेप्ट रिवीजन, और तीसरी होती है आपकी जो आप एरर नोटबुक बनाते हो या फॉर्मूला नोटबुक बनाते हो। एरर नोटबुक जो आप मॉक टेस्ट के थ्रू बनाते हो और फॉर्मूला जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले होते हैं एक नोटबुक में लिख लेते हो वो। तो ये बेसिकली दो तीन चीज़ें ही होती हैं। तो कॉन्सेप्ट ऑलरेडी आपने पढ़े हुए हैं, उनको रिवाइज कीजिएगा और डेली आप लोगों का टारगेट रहेगा चालीस से पचास क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के आपको अटेम्प्ट करने हैं। प्रीवियस ईयर की चैप्टर वाइज वाली बुक आपके पास में होगी, क्योंकि इतनी बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, अगर आप सीरियसली तैयारी करने वाले होगे तो ऑलरेडी आपके पास में होगी। अगर अभी तक नहीं है तो प्लीज़ ले लीजिए, कोई चैप्टर वाइज फॉर्मेट की बुक ले लीजिए। पब्लिकेशंस बहुत सारे हैं मार्केट के अंदर, जैसे मैंने आपको बताई थी इंग्लिश की किरण की आती है, वैसे ही मैथ्स की भी किरण की आती है, लेटेस्ट है, अपडेटेड है, सॉल्यूशंस भी दो तीन तरह के दे रखे हैं, तो उसको भी आप ले सकते हो। फ़ोटो जो है कवर पेज होंगे उनके, वो मैं सबके स्क्रीन के ऊपर ऐड करवा दूंगी ताकि आपको आसानी रहे कि कैसे कैसे उसको यूज़ करना है और कौन सी वाली बुक लेनी है।
मैथ्स आपका हो गया। मैथ्स के अंदर आपको डेली आपको क्या करना है, सुबह उठ के आधा घंटा आपको कोशिश करनी है फॉर्मूले आप पढ़ो, दिन में एक घंटे के अराउंड आप कॉन्सेप्ट पढ़ो और एक घंटे के अराउंड आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन टाइम लगा के अटेम्प्ट करने हैं, कॉन्सेप्ट पढ़ते हुए फोकस करके कॉन्सेप्ट को समझना है और दिमाग में घुसाने की कोशिश करनी है। लगभग आप लोगों का दो से ढाई घंटे का टारगेट हो गया ये मैथ्स का, और तीन घंटे का अराउंड का आप लोगों का जो टारगेट है वो इंग्लिश का हो गया। पाँच घंटे का टाइम स्केड्यूल मैंने आपका बता बना दिया है। अब उसके बाद बात आ जाती है आप लोगों की रीजनिंग की। रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो मिनिमम आप लोगों के एफर्ट्स के साथ। वैसे ऑलरेडी अगर आप मेरे साथ इतने दिन से पढ़ रहे हो तो मैंने रीजनिंग आपकी अच्छे से कवर करवा दी है। वैसे भी अभी मैं आपको समझा देती हूँ रीजनिंग में हम क्या करेंगे। डेली हमारी कोशिश रहेगी कि एक सेक्शनल मॉक टेस्ट हम निकाल लें। अगर फुल मॉक टेस्ट लगा रहे हैं तो उस दिन सेक्शनल को अवॉइड भी कर सकते हैं अगर रीजनिंग अच्छी है तो। अदरवाइज एक सेक्शनल मॉक टेस्ट निकालेंगे, उसके साथ साथ में कुछ क्वेश्चंस हम प्रीवियस ईयर के सोल्व करेंगे छः टॉपिक्स के। एरर जो आप लोगों की नंबर सीरीज़ है या number series, missing number, analogy, classification, syllogism और आप लोगों का जो एक चैप्टर है वेन डायग्राम। कुछ क्वेश्चंस हम कोशिश करेंगे कि ब्लड रिलेशन के भी हम लगा लें। तो ये आपके सात टॉपिक रहेंगे जिनके अंदर से बेसिकली हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। इनके लिए आप किसी पीडीएफ की भी हेल्प ले सकते हो, बुक अगर आपके पास में है तो आप बुक से भी पढ़ सकते हो। लेना चाहते हो, रीजनिंग ज़्यादा वीक है तो आप बुक के साथ में भी जा सकते हो। हाँ, बाकी पब्लिकेशंस की तरह किरण पब्लिकेशन की भी मार्केट के अंदर बुक अवेलेबल है, आप उसके साथ में जा सकते हो। कोई और पब्लिकेशन पसंद है आप उसकी ले सकते हो। उसके बाद में हमारा जो सबसे मेन और सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग सब्जेक्ट है वो है हमारा जीएस। जीएस के अंदर हम क्या करेंगे, जीएस के अंदर हम बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, टारगेट स्टडी करेंगे और उसी के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे। जीएस के अंदर मैं डेली आपको तीन सेक्शंस में जीएस पढ़वाऊंगी। तीन सेक्शंस में से एक रहेगा मेरा हिस्ट्री, पॉलिटी या ज्योग्राफी, इन तीनों में से एक एक चलता रहेगा। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इन सारे सेक्शंस के लिए हम ट्राई करेंगे कि हम जो अपनी वन शॉर्ट्स वीडियो है, वन शॉर्ट वीडियो के नाम से परमार, Ssc परमार की वीडियोस हैं, काफ़ी अच्छी वीडियोस हैं उनकी, उनको आप रेफ़र करो। उसके साथ में हम स्टैटिक जीके का एक टॉपिक पढ़ेंगे, लगभग दो दिन के अंदर एक टॉपिक को कवर करेंगे, बीस के अराउंड टॉपिक हम स्टैटिक जीके के करेंगे और उनकी फिर रिवीजन कर लेंगे। तो स्टैटिक जीके के लिए मैं आपको बोलूँगी कि आप नियोन की जो बुक आती है स्टैटिक जीके की, आप वो रेफ़र कर लीजिए और उसके साथ में आपको वीडियोज़ के कुछ लिंक मैं दूंगी, वीडियोज़ भी स्टैटिक जीके के लिए ज़रूर देखिए। बाकी सब्जेक्ट्स के लिए आप अवॉइड कर सकते हो, स्टैटिक जीके याद करने में थोड़ी मुश्किल रहती है तो वीडियो के थ्रू आपकी थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी।
उसके बाद में हमारा रहेगा जो है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स हम कोशिश करेंगे कि नौ महीने की लास्ट, अभी से मार्च से लेके पिछले नौ महीने की करंट अफेयर्स हम करें। जुलाई के अराउंड से स्टार्ट कर देंगे, जुलाई से मार्च तक की करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के अंदर मैं आप लोगों को तीन वीडियोस के लिंक प्रोवाइड करवाती हूँ। तीनों आप अगर नहीं देख पाते हो तो कोई दो वीडियोस आप देख लिया करो। पहले मंथली हम करेंगे, उसके बाद में हम टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स करेंगे। टॉपिक वाइज में दो चार टॉपिक होते हैं जो इम्पोर्टेंटली पूछे जाते हैं। स्पोर्ट्स होता है, अवार्ड्स होता है, इम्पोर्टेंट जो अपॉइंटमेंट्स होती हैं वो होते हैं, आपके इम्पोर्टेंट इवेंट्स जो होते हैं, कौन सा इवेंट कहाँ पे हुआ वो होता है, और डेज होते हैं। ये पांच छह टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं जो बार बार पूछे जाते हैं, तो उन्हीं टॉपिक के ऊपर मैं आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स जब पढ़ाऊंगी तो वो कराएंगे। करंट अफेयर्स के लिए फ्री करंट अफेयर्स की पीडीएफ मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल के ऊपर ही प्रोवाइड करवा दूंगी, वहाँ से जाके आप उसको पढ़ सकते हो। उसके साथ में अगर आप किसी की पेड भी पीडीएफ लेना चाहते हो तो बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल ऑप्शन है, आप जिसकी अच्छी लगती है उसके साथ में जा सकते हो। बाकी मैं रिकमेंड करूंगी कि सुपर करंट अफेयर्स जो आभास सैनी सर की आती है वो पढ़ लो, और साथ में जो वीडियोस के लिंक मैं आपको दूंगी वो देख लो, इतने में आपका काम हो जाएगा। जीएस का अगर मैं आपका टारगेट बताऊं तो लगभग दो से ढाई घंटे का टारगेट आप लोगों का डेली जीएस का भी रहेगा। रीजनिंग के अंदर आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आधे से घंटे से चालीस मिनट के अंदर आप जी रीजनिंग जो है वो कवर कर लोगे। तो लगभग आठ घंटे का आप लोगों का ये टारगेट हो गया है। आठ घंटे से कुछ ना कुछ ऊपर ही जाएगा। अगर आप लोगों को उस दिन मॉक टेस्ट भी देना होगा तो अगर सीपीओ का दे रहे हो फुल मॉक टेस्ट तो दो घंटे का होगा, अगर मिनी मॉक टेस्ट दे रहे हो तो एक घंटे का होगा, और उसका कुछ एनालिसिस के अंदर भी टाइम लगेगा। तो लगभग अगर आप अपना मोटा मोटी देखो तो जो आपका study plan होगा डेली का अभी से आगे आने वाले दो महीने के लिए, वो दस से साढ़े दस या ग्यारह घंटे के बीच में आप मान के चलो, दस से ग्यारह घंटे आप लोग जब पढ़ोगे उसके बाद में आप अपना जो डिज़ायर्ड रिजल्ट है वो ले पाओगे। ऐसा नहीं होगा कि आप दो दिन पढ़ो और उसके बाद में आप पढ़ना छोड़ दो और फिर आपको लगे कि मैं बहुत अच्छा फोड़ दूंगा या बहुत अच्छा रिजल्ट ले आऊँगा, ऐसा पॉसिबल नहीं होने वाला है। इसलिए जब आप मेहनत करोगे रिजल्ट वो देगा। मेहनत मैं भी कर रही हूँ, आप लोगों को इतने हेक्टिक शेड्यूल के अंदर मैं डेली आप लोगों को टारगेट प्रोवाइड करूँगी। बाकी मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं आप लोगों को डेली शाम को ही टारगेट प्रोवाइड करवा दूँ, क्योंकि सुबह बहुत भाग दौड़ हो जाती है और थोड़ी सी जॉब ऐसी है कि शाम का भी पता आता नहीं रहता है कि कितनी लेट आ रही हूँ, कई बार ग्यारह ग्यारह भी बज जाते हैं, तो उसके बाद मेरी भी हिम्मत नहीं बचती है। मेरी कोशिश यही रहेगी कि टारगेट आप लोगों का टाइम टू टाइम जाता रहे। बाई चांस किसी दिन टारगेट आपका थोड़ा बहुत डिले भी हो जाता है तो आप लोगों को ऑटोमेटिकली वोकेबलरी थोड़ी आगे की याद कर लेनी है, जो टॉपिक चल रहा है उसका आगे का पार्ट कर लेना है, और थोड़ा लेट हो जाएगा तो दस बजे तक, ग्यारह बजे तक टारगेट आप लोगों को मिल जाएगा। कोशिश मेरी यही रहेगी कि मैं आपको टाइम से टारगेट प्रोवाइड करूं। बाकी जॉब काफ़ी हेक्टिक है, काफ़ी मुश्किल होता है मुझे मैनेज करना, स्टिल I will do और आप लोगों के लिए ही करूंगी ताकि आप लोग भी जॉब में आके अपना जो सपना है वर्दी पहनने का वो पूरा कर पाओ। अगर वीडियो अच्छी लगी है, आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं कैसे टारगेट को फॉलो करना है, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख देना कि आप इस टारगेट को फॉलो करने वाले हो। जितने लोगों का मेरे को अभी दिखेगा कि आप जो जो फॉलो करने वाला है, कुछ लोगों को मैं टारगेट करके पर्टिकुलरली देखूंगी कि जब रिजल्ट आया है तो उन लोगों का सिलेक्शन कैसा रहा है। कुछ बार मैं आप लोगों के स्कोर्स भी मांगूंगी बीच बीच में, उससे मुझे पता लग जाएगा कि कौन मेरा अच्छा एस्पिरेंट है और किसके ऊपर मुझे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। चलिए फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।